Gaza पर फाइनल अटैक में देरी क्यों? नेतन्याहू को हमले से किसने रोका? जमीनी अटैक पर बाइडन ने लगाया ब्रेक। israel और हमास की जंग के बीच में सुपर पावर अमेरिका ने तेल अवीव में खूंटा गाड़ रखा है। जंग शुरू होने के बाद अमेरिका के विदेश मंत्री दूसरी बार israel पहुंचे हैं। वो खाड़ी देशों की यात्रा करने के बाद israel पहुंचे हैं, यानी युद्ध रोकने के लिए कूटनीतिक रास्ता तैयार करने की कोशिश में है। एंटनी ब्लिंकन और अमेरिका की यही कोशिश है कि ये जंग अब आगे ना बढ़े और किसी तरह से israel और हमास में समझौता हो जाए। लेकिन लगता नहीं कि israel के प्रधानमंत्री बेंयामिन नेतन्याहू ब्लिंकन के कहने पर रुकने वाले हैं और यही वजह है कि आनन फानन में अमेरिका के राष्ट्रपति ने तेल अवीव पहुंचने का कार्यक्रम रख लिया। ब्लिंकन की कोशिशें नाकाम हो रही हैं तो नेतन्याहू को रोकने के लिए जो बाइडन को जंग के बीच में israel पहुंचने की योजना बनानी पड़ी। अमेरिका के लिए इस समय सबसे जरूरी है हमास के पास बंधक बनाए गए अमेरिकियों और विदेशियों को सुरक्षित बाहर निकालना। यही वजह है कि इतने खतरनाक हालात होने के बावजूद अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने तेल अवीव पहुंचने का फैसला किया। बाइडन उस इलाके में दाखिल होने वाले हैं जहां पर हर रोज रॉकेट से अटैक हो रहे हैं, जहां पर ब्लिंकन को भी बम शेल्टर में घुसकर अपनी जान बचानी पड़ी, जहां हमास की मिसाइल आसमान में लगातार पहुंच रही है। और मंगलवार को तो israel की संसद से नेतन्याहू और येर लैपिड समेत सभी सांसदों को भागना पड़ा। जाहिर है हालात बहुत ही नाजुक हैं, बहुत ही खतरनाक हैं और इन सबके बीच जो बाइडन तेल अवीव की यात्रा पर आ रहे हैं। मकसद क्या है? पांच पॉइंटर से समझिए, जैसा कि अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने बताया। पहला मकसद है हमास के खिलाफ israel की पूरी मदद। दूसरा मकसद है ईरान को हिमाकत न करने का संदेश। तीसरा मकसद है हमास के कब्जे से बंधकों को निकालना। चौथा मकसद है israel war की रणनीति को समझना। पांचवा मकसद है जंग की सूरत में आम लोगों का नुकसान कम करना।
युद्ध क्षेत्र में अमेरिकी राष्ट्रपति के आने से ये पांच वो मकसद हैं जो ब्लिंकन ने सबके सामने जाहिर किया, लेकिन अमेरिका शुरुआत से कोशिश कर रहा है कि ये जंग आगे ना बढ़े और इसके लिए चेतावनी भी दे चुका है कि अगर ये जंग आगे बढ़ी तो ईरान और दूसरे इस्लामिक मुल्क israel के खिलाफ युद्ध में खड़े हो जाएंगे और फिर दुनिया के व्यापार में सबसे अहम भूमिका निभाने वाले पश्चिम एशिया का ये अहम इलाका वॉर जोन में तब्दील हो जाएगा और यहां शुरू हुई जंग विश्व युद्ध का भी रूप ले सकती है।
לנהל שגרת חיים לצד ניהול הלחימה. היכולת שלנו לנהל שגרת חיים לצד המלחמה טמונה רק בדבר אחד, בחוסן שלנו כחברה. לביקור של נשיא ארצות הברית יש חשיבות אסטרטגית. יש חשיבות אסטרטגית. החשיבות האסטרטגית שלו היא על המזרח התיכון כולו.
israel ने गाजा को मिट्टी में मिलाने की कसम खाई है, हमास को जड़ से मिटा देने की कसम खाई है और पहले दिन हमास के हमले को israel का नाइन इलेवन करार देकर israel ने अमेरिका को भी अपने इरादे बता दिए थे कि जैसे उसने नाइन इलेवन का बदला लेने के लिए पूरे अफगानिस्तान में तबाही ला दी, वैसे israel तब तक नहीं रुकेगा जब तक वो israel पर हमला करने वाले हर एक किरदार को, हर एक गुनहगार को जहन्नुम नहीं पहुंचा देता। और इसीलिए नेतन्याहू ने गाजा पट्टी के पास मिलिट्री जोन तैयार किया और उत्तरी गाजा में तीन तरफ से हमला करने की पूरी तैयारी कर ली। और the New York times ने इजरायली सेना के एक अधिकारी के हवाले से यह भी जाहिर किया कि israel इस बार कब्जा करने की नीयत से गाजा पर जमीनी हमला करने वाला है और इस हमले की तारीख भी तय थी कि शनिवार को ही हमला होने वाला था, लेकिन वो हमला नहीं हुआ। I D F बार बार उत्तरी गाजा के लोगों को इलाका खाली करने के लिए कह रही है और यह भी कह रही है कि israel कभी भी इस इलाके में हमला कर सकता है, लेकिन अब तक नेतन्याहू ने ग्राउंड ऑपरेशन की फाइल पर साइन नहीं किया है। आखिर कौन israel को ऐसा करने से रोक रहा है?
I D F और इजरायली सरकार के अंदर से जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक गाजा में ग्राउंड ऑपरेशन पर ब्रेक लगाने की कई वजहें हैं, जिसमें एक प्रमुख वजह है जो बाइडन। दरअसल अमेरिका नहीं चाहता कि युद्ध में आम नागरिकों की जान जाए।
गाजा में हवाई हमले जारी हैं और इसमें आम लोगों की जान भी जा रही है। इसकी वजह से अमेरिका पर अंतर्राष्ट्रीय दबाव है और वो दबाव शिफ्ट हो रहा है israel पर, जो हमास को मिट्टी में मिलाने के लिए आमादा है। और अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन के साथ बैठक करने के बाद भी नेतन्याहू ने अपनी ये कसम israel की संसद में एक बार फिर दोहराई। जाहिर है कि अमेरिका के दबाव ने फिलहाल तो israel को गाजा में ग्राउंड ऑपरेशन करने से रोक रखा है, लेकिन सवाल है कब तक? कम से कम तब तक तो नेतन्याहू रुके रहेंगे जब तक बाइडन अपनी israel यात्रा समाप्त नहीं कर लेते। हालांकि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन युद्ध के माहौल में इसीलिए तेल अवीव पहुंच रहे हैं ताकि वो इस युद्ध को आगे बढ़ने से रोक सकें, और ये तभी होगा जब वो नेतन्याहू के गाजा में ग्राउंड ऑपरेशन को शुरू होने से रोक सकें।